पंद्रहवां पाठ, पृष्ठ क्रमांक 101 से 103 तक। कविता है फर्श पर। चिड़िया आती है, डाल जाती तिनके फर्श पर, हवा आती है, बिखेर जाती धूल फर्श पर। सूरज आता है, सजा जाता चिंदियाँ फर्श पर। मुन्ना आता है, उलट देता कटोरी फर्श पर। मम्मी आती हैं, बीनती दाल चावल फर्श पर। पापा आते हैं, उतार देते जूते फर्श पर। महरी आती है, समेट लेती है सब कुछ, अपने बिवाई पड़े हाथों में, और इस तरह लिखती है हर रोज एक कविता फर्श पर। इस कविता को लिखा है निर्मला गर्ग ने। अभ्यास, शब्दार्थ, चिंदियाँ अर्थात छोटे छोटे टुकड़े या धूप के छोटे छोटे चकत्ते, बीनना अर्थात चुनना, महरी अर्थात काम करने वाली या घरेलू सहायिका, बिवाई अर्थात हाथ पैर के चमड़े का फटना। एक पाठ से। क कविता में फर्श पर कौन-कौन और क्या-क्या करते हैं। ख फर्श पर सभी के द्वारा कुछ न कुछ काम करने की बात कविता में हुई है, मगर महरी के काम को ही कविता लिखना क्यों कहा गया है? दो, तुम्हारी बात। क तुम अगर मुन्ना की जगह रहो तो क्या करोगे और क्यों? ख मम्मी और महरी के काम में तुम्हें जो कुछ समानता और असमानता नजर आती है उसे अपने ढंग से बताओ। ग तुम कविता में सभी को कुछ न कुछ करते हुए पाते हो, उसमें से तुम्हें किसका काम सबसे ज्यादा पसंद है और क्यों? घ तुम अपने घर को साफ रखने के लिए क्या-क्या करते हो? उन कामों की सूची बनाओ और उसके सामने यह भी लिखो कि तुम वह काम कब-कब करते हो। तीन, तुम्हारी कल्पना। कविता में से चुनकर कुछ शब्द यहाँ दिए गए हैं। चिड़िया, डाल, तिनके, सूरज, हवा, हाथ, मुन्ना, कविता। इनका प्रयोग करते हुए कोई कहानी या कविता लिखो।
चार, फर्श पर कविता। और इस तरह लिखती है हर रोज एक कविता फर्श पर। कविता में फर्श पर काम करने को भी कविता लिखना बताया गया है। फर्श के अतिरिक्त अन्यत्र भी तुम कुछ लोगों को काम करते हुए पा सकते हो। उनमें से तुम जिन कामों को कविता लिखना बता सकते हो, बताओ और उसके कारण भी बताओ। पाँच, बच्चे और फर्श। बच्चे फर्श पर अपनी मर्ज़ी से जो उन्हें अच्छा काम लगता है, वो काम करते हैं। उसमें कभी-कभी फर्श को तो कभी-कभी बच्चों को भी नुकसान उठाना पड़ता है। पता करो, क, बच्चों द्वारा फर्श पर क्या-क्या करने से उन्हें नुकसान होता है, उसकी सूची बनाओ। ख, बच्चों के किन-किन कामों से फर्श को नुकसान होता है। छह, काम के शब्द। कविता में बहुत से कामों का ज़िक्र किया गया है, जैसे बीनना, बिखेरना, सजाना, उतारना, समेटना आदि। इन्हें क्रियाएँ कहते हैं। यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं, इन्हें उचित क्रिया के साथ लिखो। पानी, टोकरी, बस्ता, चावल, हथेली, रंग और जूते। इनके साथ उपयुक्त शब्दों को जोड़ो। बीनना, बिखेरना, सजाना, उतारना, समेटना।